आसिम रियाज के आगे ठाना चाहिए जब मैंने उसके लिए थोड़ी सी जितनी डीटेल्स में गया तो फिर मुझे कुछ ऐसी बाते बता लगी के आसिम रियाज एक कश्मीरी आतंगवादी है इसे लोगो भी पाइसपोर्ट जब करना चाहिए कश्मीरी आतंगवादी, इनको कश्मीर वापिस भेजना चाहिए मिजेटली कर दो कर दूदर कर दूदर कर दो कुछ ऐसी इंफोर्मेशन में अभी दुनिया के सामने लाना चाहता हूँ मैं आपको कल का कुछ बताता हूँ मैं कल काफी लेड अपने घर पोचा जब मैंने अपना फोन देखा घर पहुचके तो काफी मेसेज़िस थे अभी लोग मुझे से कनेक्ट होते जा रहा है किसी चीज़ के रिगार्डिंग के आप इसके लिए बोलिए उसके लिए बोलिए जबके मुझे बिल्कुल भी इसका आइडिया नहीं था कि अभी आसिम रियाज उम्रे पे गए हैं महां उन्होंने जाके क्या क्या किया तो लोग अभी मुझे खूब उन्होंने टैक्स किये वाटसेप किये इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेजिस किये कि आसिम रियाज के अगेंस आना चाहिए जब मैंने उसके लिए थोड़ी सी जितनी डीटेल्स में गया तो फिर मुझे कुछ ऐसी बाते बते लगी कि आसिम रियाज एक कश्मीरी आतंगवादी हैं जो मुंबई में रह रहा हैं और पूरा मुंबई का माहौल जिन्नोंने खराब करके रखा है और धर्मिक चीजों को भी वो अपना करियर के लिए यूस कर रहे हैं तो मुझे ऐसा नहीं कह रहा हूँ अगर कोई मुझे सपोर्ट कर रहे है या हिंदू सपोर्ट कर रहे हैं किसी हिंदु धर्म के अगेंस भी कोई आएगा तो कोई मुझे बोलेगा तो मैं उसके अगेंस भी एक्शन लूँगा उम्रे के नाम पे आसम रियाज जाकर फोटो शूट कर रहा है हमारे धर्म बता जाता है अप अम्रे पे जा रहा है खाने काबा जा रहा है तो आपके बाल जो आप जो राउंड सर्किल लेते हैं उसको तवाफ कहते है चोटे चोटे आपके बाल होना चाहिए वो भी उन्हें नहीं किया है तो मेरे हिसाब से गवर्मेंट को इमिजेटली आसम रियाज को बंबे से बैन करना चाहिए आसम रियाज और उनके बाप का पासपोर्ट ज होता है वहां तो जो लोकल्स है जो अर्बी हैं उनको पता नहीं है कि लोग जाकि वहां पर कैमरा मोबाइल भी अलाव नहीं होते हैं वह अंदर जाकि वीडियो शूट कर रहा है पूरा उसके आगे शाज में आया हूँ तो मेरी तो इनसे पूरे दुनिया से मेरी गुजारिश है कि मेरा सपोर्ट करें इस लड़ाई में फिर से एक बार में सामने आया हूँ लोगों मुझे मैसेज कर रहा है कि आप इसके अगेंस कड़े हुई है इसके पावदरी जगों का आसियम्रीाज नी यूद Gabi गया ता आला को दिखाने के लिए उम्राव करनी अगया तो यह उसने एक बहुत गलत पार अव्यान था है प्रिज़ प्राइब आम लिए गर्याज के चाहिए तो तो आपने अजिए प्रियाज की चाहिए आपने अर्च विडियो के बना रहे थी आप अ पहुत रहे होता है जी बिल्कुर रायग कर्यक्ट जी आप लोग ने वहां खड़े लाएके एक वीडियो बनाना और वीडियो डालना चाहिए यह सब बाते सही है बिल्कुल भी सही नहीं है देखिए हिना खान ने जो किया है अगर जिसने भी ऐसा किया है इविन में भी अगर वो जाकी करता हूं उम्रा पे तो बहुत गलत है महां पे मोबाइल अलाउन होना चाहिए कैमरे अलाउन होना चाहिए देखिए महां पर लाखो करोलों लोग जाते हैं वह ऐसी पाक पवित्री जगा है वहां पर जाके आप छुपके कुछ कर रहा है तो कौन वहां देखने वाला है बट ये इनको करना ही नहीं चाहिए ऐसा ये कितना गलत कर है इन जिसे कश्मरियों का तो पासपोर्ट जब करना चाहिए ये बांबे में रहे के और मैं आपको बात बता दूँ आसिम रियाज एक आतंगवादी है एक दिन बांबे में बांब बनके पटेगा आसिम रियाज ये आज फैदर अंसरी का दावा है आप आज की डेट आज को अपरोच किया है उन्होंने इतना सपोर्ट किया आप कैसे कह सकते हो कि वह एक आतंगा देखिए उनका पाफॉर्मेंस जब था वो शो पुराना हो चुका है वो काफी पहले उस शो में गए थे अभी नहीं और आपने बहुत अच्छा कोशन निकाला है भी मैं दुनिया क को ये भी बताना चाहता हूँ नेशनल चैनल पर कि वो एक उनके दिखावे का हिस्सा है जो अभी वो ऑसिम रियाज कर रहा है एक्च्छल में आसिम रियास का करियर खतम हो चको है उनके पास काम नहीं है तो अभी वो धार्मिक जगाओं को यूस कर रहे हैं कल को मंदिर आ नहीं हूँ और मैं आपको एक और बाद लिखके दे रहा हूँ आप नोट कर लीजिए आसिम रियाज में इतनी हिम्मत नहीं कि फैदा नंसरी को इतना सभी जवाब दे सके यह कुछ कर सके खड़ा हूं मैं बंबे में आसिम रियाज है उसका बाप आके मुझे कुछ बोल के ब हतम हो चुका है आसिम रियाज फ्लॉप हो चुके हैं तो वह दूसरा रस्ता अपना रहा है आगे जाने के लिए तो मेरी गुजारेश है पुरी दुनिया की लोगों से मेरा सपोर्ट करें आसिम रियाज जैसे 36 लोगों को अभी में सामने लागे नंगा करने वाला हूँ अ बहुत बड़ा एक्शन होने वाला है अभी मैं आप लोगे दूरू पहले पूरी दुनिया को बताना चाहता हूं कि इसने उम्रे को मक्य मदिना को खाने काबों को यूस करा है वहां जाके फोटो शूट किया है इसका उम्रा माना ही नहीं गया है और बस वहां से पूरी कर रहा है जाकि हीरो बन की घुम रहा है वहां पर एसे लोगा तो पासपोर्ट करना चाहिए कश्मीरी आतंगवादी इनको कश्मीर वापिस भेंगा चाहिए मिजेटली